Friends, welcome to Examyug. Friends, यहाँ पे आज हम चर्चा करने वाले हैं समूह पाँच के अंतर्गत नर्सिंग स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ व अन्य समकक्ष पदों पर मध्य प्रदेश में जो vacancy निकली है तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे कि फॉर्म भरने की स्टार्ट डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है और क्वालिफिकेशन क्या है और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, यहाँ पर संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कि आवेदन पत्र भरने की प्रारंभ तिथि जो होने वाली है तो 26 नवंबर 2024 से स्टार्ट हो रही है और लास्ट डेट भरने की है 10 दिसंबर 2024 है। और आवेदन पत्र में संशोधन करने की प्रारंभ तिथि है 26 नवंबर 2024 है और आवेदन पत्र में संशोधन करने की अंतिम तिथि 15 दिसंबर 2024 है। तो इस दिए गए डेट के अनुसार आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, उसमें आप संशोधन कर सकते हैं। कोशिश रहना चाहिए कि आप आवेदन पत्र प्रारंभ भी भर लें, क्योंकि कभी-कभी सर्वर डाउन हो जाता है तो फिर आप फॉर्म नहीं भर पाते हैं। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि ये एग्ज़ाम की डेट या फिर फॉर्म भरने की डेट बढ़ जाएगी तो आपको ये मान के नहीं चलना है, आपको ये मान के चलना है कि जो डेट दिया गया है उसी डेट पर हर चीज़ होने वाली है। तो फ्रेंड्स, आइए और चीज़ें की चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। और यहाँ पर जो फीस है, परीक्षा शुल्क है, तो अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए है पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र है। और केवल मध्य प्रदेश मूल निवासी, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ई डब्ल्यू एस, दिव्यांगजनों अभ्यर्थियों के लिए जो फीस होने वाली है परीक्षा शुल्क तो ढाई सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र है। तो यहाँ पर और जानकारी प्राप्त करते हैं फ्रेंड्स। ये तो जो नीचे दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है कि पेपर परीक्षा, परीक्षा दिनांक और दिन कब हो, होगा। तो ये जो आप डेट देख रहे हैं दस जनवरी दो हज़ार पच्चीस से प्रारंभ होने वाली है। तो आपको ये डेट फाइनल लेके चलना है और इस दिए गए डेट के अनुसार ही आपको पूरी तैयारी करनी है। और ये समय टाइम टेबल दिया गया है, पेपर कितने शिफ्ट में स्टार्ट होने वाले हैं और कितने बजे से होने वाले हैं। तो चलिए इसके आगे देखते हैं कि यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या है और कितनी यहाँ पर नंबर ऑफ vacancy निकली हैं। ओके, तो यहाँ पर आगे दिया गया है। ओके, तो यहाँ पर परीक्षा का आयोजन, तो परीक्षा का आयोजन समूह पाँच के लिए प्रश्न पत्र की संख्या एक ही रहेगी और उसमें जो आ, कुल अंक होंगे तो हंड्रेड का होगा, सौ अंक का पेपर होगा। और यहाँ पे दो सेक्शन डिवाइड किए गए हैं, 25 नंबर का और 75 नंबर का। तो 75 नंबर में आपका जो टेक्निकल ट्रेड रहेगा उस पर आधारित प्रश्न रहेंगे और 25 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य विज्ञान और सामान्य अभिरुचि रहने वाली है। तो इस दिए गए syllabus के अनुसार फ्रेंड्स आपको तैयारी करना है ताकि आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकें। और कुछ और भी जानकारी यहाँ पे दी गई है कि जैसे कि परीक्षा का जो तरीका रहेगा तो खुली प्रतियोगिता प्रतियोगिता से सीधी भर्ती में भरे जाने वाले पदों के लिए 18 से और 40 वर्ष उम्र होना चाहिए। और मध्य प्रदेश के मूल निवासी, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, शासकीय निगम, मंडल, स्वशासी संस्था के कर्मचारियों, नगर सैनिक, दिव्यांगजन महिलाओं आदि के लिए इसमें जो योग्यता, इसमें जो क्वाली होना चाहिए, डेट होना चाहिए तो 18 से 45 वर्ष होना चाहिए। अधिकतम आयु सीमा में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो आगे और चलते हैं और भी जानकारी यहाँ पे प्राप्त करते हैं जो मुख्य मुख्य से रूप से है मोस्टली उसको हम आप यहाँ पे चर्चा करते हैं। और ओके, तो यहाँ पे ये आरक्षण तालिका दिया गया है। तो ये यहाँ पर अनुसूचित जनजाति के लिए 20% और अनुसूचित जाति के लिए 16%, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 27% और माननीय न्यायालय के निर्णयाधीन पर ये है। और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10%। और ये दिया गया है, टेबल दिया गया है, ये आरक्षण के लिए दिया गया है। और, और भी यहाँ पे जानकारी आपको महत्वपूर्ण दिया गया है जिसे हम यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं। ये ओके, तो यहाँ पर पदों का एग्जाई विवरण, पदों का एग्जाई विवरण में आप यहाँ पे देख लीजिए कि नर्सिंग ऑफिसर स्टाफ नर्स पद कोड रहेगा। अब जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो पद कोड जरूर देखिएगा आप किस पद के लिए आप भर रहे हैं। तो नर्सिंग स्टाफ नर्स के लिए रहेगा पद कोड उनतीस, चौंतीस, पैंतीस, बयालीस, पद संख्या जिसमें पचपन पद हैं और प्रश्न पत्र कोड ए रहेगा। और फार्मासिस्ट ग्रेड दो के लिए तीन, सैंतीस, सैंतालीस, साठ, पद संख्या 103 रहेगा, प्रश्न पत्र कोड रहेगा बी रहेगा। Laboratory technician, technician, technician assistant lab technician lab assistant का ये पद कोड रहेगा दो, छः, सात, ग्यारह, बारह, सोलह, सत्रह, इक्कीस, बाईस, तैंतीस, इकतालीस, छियालीस, बावन, तिरपन और इकसठ पद कोड रहेगा। और पद संख्या इसमें पदों की संख्या है 323 पद इसमें है। और प्रश्न, प्रश्न पत्र कोड रहेगा सी रहेगा। तो जब भी आप यहाँ पे फॉर्म भरवाइएगा तो ये प्रश्न पत्र कोड जरूर देखिएगा, पद कोड जरूर देखिएगा, इसके अनुसार ही आप फॉर्म भरवाइएगा। अगला यहाँ पे दिया है radiographer, dark room assistant, radiographer, radiographic technician. इसके लिए यहाँ पर देखिए पद कोड है वन, एक है छत्तीस, चालीस, तिरालीस, पैंतालीस और पचपन और पद की जो संख्या है तो ये छिहत्तर है। प्रश्न, प्रश्न पत्र कोड ये है डी है। और इसी तरह से ओपी, ओटी टेक्नीशियन के लिए पद कोड है चार और इकतीस है, पद संख्या इसमें एक सौ चौवालीस है। अब प्रश्न पत्र कोड ये आपका ई होगा। तो मेन आपको हम यहाँ बता देते हैं कि किसमें कितने पद खाली हैं और कितने यहाँ पे फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पे ऑक्यूपेशनल थेरापिस्ट के लिए है छप्पन और पैंसठ, यहाँ पर पद कोड है और पद संख्या है पाँच, इसमें पाँच vacancy हैं। और ऑप्टोमेट्रिक्स में यहाँ पे ग्यारह पद है और डेंट और dental heart hygienistic, dental mechanic, dental technician में ग्यारह पद हैं और प्रोस्थेटिक एंड ऑर्थोटिक टेक्नीशियन में तीन vacancy है, स्पीच थेरेपिस्ट में चार vacancy और पद संख्या और, और रेडियोथेरेपी में टेक्नीशियन में तीन vacancy और एनेस्थेसिया टेक्नीशियन में सात vacancy और ईईजी टेक्नीशियन ईईजी टेक्नीशियन में एक vacancy और सीएसएसडी टेक्नीशियन में छः vacancy हैं और lab assistant, lab assistant, lab attendant और डिस्कशन हॉल और assistant, OPD assistant, dresser grade three, dialysis assistant, ये सभी इनके पद कोड हैं और इनमें इतनी vacancy एक सौ उनतीस vacancy खाली है, इसका जो कोड ये है। और यहाँ पर अगर बात की जाए टोटल पद, तो टोटल पद यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी दिया गया है, आठ सौ इक्यासी पद ओवरऑल दिए गए हैं। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे चर्चा कर दिया है और ये फॉर्म जो भरने वाला है तो 26 नवंबर 2024 से स्टार्ट होने वाला है और आप फॉर्म दिए गए समय अवधि में भर दीजिए और अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए और आपके सक्सेस होने की मैं शुभकामना करता हूँ। Okay, thank you for watching.